नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल नो your stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं एनसीसी के बारे में, क्योंकि ncc Limited ने अपने दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट को अभी अभी प्रेजेंट किया है। तो चलिए देखते हैं कि अपने रिजल्ट में किस तरह के डेटा को प्रेजेंट किया है। फ्रेंड्स, ncc Limited के द्वारा जो यहाँ पे डेटा प्रेजेंट हो रहे हैं ये इन करोड़ में है, तो आप इसे इन करोड़ में ही कंसीडर करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस कंपनी को जो टोटल इनकम हुआ है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और अदर इनकम से इस क्वार्टर में, वो तीन हजार नौ सौ तीन करोड़ तिहत्तर लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में तीन हजार चार सौ पाँच करोड़ का हुआ था, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में ncc Limited ने जो अपना टोटल इनकम पोस्ट किया था वो तीन हजार बत्तीस करोड़ चौरासी लाख का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर, तो यहाँ पे कंपनी ने जबरदस्त उछाल दर्ज किया है। इसके अलावा अगर ईयरली भी बात करेंगे तो भी कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी बेहतर इस क्वार्टर में देखने को मिला है। इसके अलावा अगर एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो ncc Limited के द्वारा जो एक्सपेंस पोस्ट किया गया है इस क्वार्टर में वो तीन हज़ार छः सौ बासठ करोड़ अंठानवे लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में तीन हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ तैंतालीस लाख का था, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल एक्सपेंस था वो दो हज़ार नौ सौ छः करोड़ चौरानवे लाख का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप एक्सपेंसेस की कंपैरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर, तो इस क्वार्टर में इनका एक्सपेंस इंक्रीज किया है। इसके अलावा अगर इसके नेट प्रॉफिट को देखेंगे तो इस कंपनी के द्वारा जो total net profit it में शुद्ध लाभ पोस्ट किया गया है इस क्वार्टर में, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक सौ अड़सठ करोड़ तीस लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में एक सौ सैंतीस करोड़ चौवन लाख का, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में इसको जो टोटल शुद्ध लाभ हुआ था वो चौरासी करोड़ बीस लाख का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो यहाँ पे बहुत ही शानदार इनकम इस कंपनी ने इस क्वार्टर में जनरेट किया है। अगर आप ईयरली वाइज भी कंपेरिजन करेंगे तो भी ncc Limited को जो इनकम हुई है, it means net profit हुआ है, वो बहुत ही शानदार देखने को मिला है। और इसका जो ईपीएस है वो भी यहाँ पे सुधरते हुए दिख रहा है, क्योंकि इस क्वार्टर में दो रुपया तिरपन पैसे का है अगर आप डायलूटेड की बात करेंगे तो। फ्रेंड्स, इसके अलावा पिछले क्वार्टर में दो रुपया नौ पैसा था, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में एक रुपया चौबीस पैसे था। तो फ्रेंड्स, यहाँ इनका ईपीएस भी इंक्रीज किया है, क्योंकि इनका जो नेट प्रॉफिट है वो इंक्रीज किया है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।